शीषिवाय नमस्तु व्यम दर्शे को हर हर महादेव तो केसे हैं आप लोग तो बहुत से बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है या वो बढ़ाई नहीं करते हैं या फिर इदर उधर की बातों में लगे रहते हैं मोबाईल में लगे रहते हैं उनका पढ़ने में मन तो करना चाहते हैं पर उनका भी पढ़ने में मन नहीं लगता है तो यह अच्छक उपाई उन सभी लोगों के लिए है पुझ्जी गुरुजी की कता से यह बुद्धी और ग्यान प्राप्त करने का उपाई आपके लिए कर आए है तो चैनल को सब्राइब कर वीडियो को शेयर जरूर कीजेगा तो आपको करना क्या है कि आपको एक पीले चंदन की लकडी ले लेना है यदि आपके पास पीले चंदन की लकडी नहीं है तो आप पाजार से भी खरिद कर उस चंदन को कटोरी में गुल सकते हैं अब जो चंदन की लकडिली है उसको घीज कर आपको लेप तयार कर लेना है अब आपको ये सब चीजे लेकर आपके पास में जहाँ पर शीव मंदीर है वहाँ पर चल जाना है वैसे तो यह उपाए आप सुबत से शाम में कभी भी कर सकते हैं लेकिन धोपर का समया कर रहे तो उच काटोरी में ले लेना है क्या करना है कि जिस भी वक्ति को पढ़ने में दिक्कत आती है या जो पढ़ना तो चाहता है पर उनका मन नहीं लगता है मन दोदर भागता है तो आपको क्या करना है कि जो आप चंदन लेकर आए हैं उसकी एक बिंदी आपको उनके मस्दिश्क पर मतलमाथी के उपर लगा देना है वYU police तो यह उपाई आप किसी भी दिन कर सकते हैं लेकिन यदि आप यह उपाई रविवार के दिन कर रहे हैं तो आप रविवार के दिन सुरेश्वर महादेव का इसमरण करके इस उपाई को कर सकते हैं बस इतना चोटा सा उपाई आपको करने से जो बच्चा पढ़ाई नहीं करता है या फिर पढ़ाई करने में बहुत ज़्यादा कठिना ही आती है वो भी पढ़ने की और अग्रिशित हो जाएगा और आपकी जो भी परिशानी इससे आ रही है वो दूर हो जाएगी तो उमिद जँ जा सकता है जबरे बहुत जो जो भी से जोटा है युइका ऍानी है रही हो जवे हो जो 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 प्यूर मेंदा में ँो से प्यlar घुला ही यून